ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको सावन सोमवार के बारे में जानकारी दूंगा। सावन सोमवार की पूजा कैसे करनी है, सावन सोमवार के दिन उपाय कैसे करने हैं, सावन सोमवार के दिन शिवलिंग पर क्या चढ़ाएं और जो उठा करके लाएं जिससे जीवन में कभी भी धन की कमी ना रहे। आज विस्तार से मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। ध्यान से पूरा वीडियो सुनना है और जो भी चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। बात करते हैं सावन मास की। सावन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। सावन मास में भगवान शिव की विशेष रूप से आराधना की जाती है। सावन मास में तीन तरह से पूजाएं की जाती हैं। एक तो सावन सोमवार के व्रत रखे जाते हैं, दूसरा महिलाएं मंगला गौरी व्रत रखती हैं और तीसरा सिर्फ पूजा की जाती है अपनी इच्छा बोल करके कि मानो आपको धन की परेशानी है या आपकी शादी में अड़चन आ रही है या प्रत्येक कार्य में अड़चन आ रही है, चाहे आप बिजनेस करते हैं या आप खुद का काम करते हैं, प्रत्येक कार्य में आपके में अड़चन आती है। तो दोस्तों आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ। यह उपाय बहुत ही अच्छे हैं और अगर आप इन उपायों को करते हैं तो भगवान की कृपा से जीवन में कभी भी आपको कोई परेशानी नहीं आएगी और आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। सावन के सोमवार का बड़ा महत्व है। सावन सोमवार की पूजा करने से भगवान शिव और माता लक्ष्मी तथा माता गौरी प्रसन्न हो जाते हैं। किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो आपको क्या करना है, ग्यारह आग के पुष्प लेने हैं और सावन सोमवार के दिन आपको शिवलिंग पर चढ़ाने हैं। मंत्र जाप करना है ओम नमः शिवाय, ओम ही ओम गौरी शंकराय नमः, ओम गौरी शंकराय नमः। इस प्रकार से आप बोलते जाएंगे और यह पुष्प आपको शिवलिंग पर चढ़ाने हैं। ग्यारह आग के पुष्प, चाहे सफ़ेद आग के ले लो या नीले आग के, लेकिन आग के पुष्प आपको चढ़ाने हैं शिवलिंग पर। दूसरा, भगवान शिव को गंगा जल का अभिषेक समर्पित करना है। सावन के सोमवार के दिन पंचामृत से तो आप अभिषेक करोगे, लेकिन आपको गंगा जल से भगवान शिव का अभिषेक करना है और वो गंगा जल ला करके आप अपने घर के मनी प्लांट में डाल देंगे। गंगा जल जब शिवलिंग पर चढ़ा रहे हैं, नीचे गंगा जल गिर रहा है तो वो आप थोड़ा सा लाएंगे और मनी प्लांट में डाल देंगे। इससे जीवन में कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होगी, बहुत ज़्यादा धन आएगा। तीसरा, आपको क्या करना है, भगवान शिव को बेलपत्र समर्पित करने हैं, लेकिन बेलपत्र को ध्यान रखें टूटा हुआ बेलपत्र ना हो, ना उसमें छेद हो, साफ सुथरा बेलपत्र आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है। और शिवलिंग पर चढ़ाते समय, शिवलिंग पर जब आप बेलपत्र चढ़ा रहे हो तो शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते समय उसके साथ में एक पीली कौड़ी और कमल गट्टा आपको चढ़ा देना है। पीली कौड़ी एक कमल गट्टा आपको चढ़ा देना है। और सावन के जितने भी गुरुवार आए, हल्दी के गांठ लेकर के आपको माता लक्ष्मी जी के सामने चढ़ानी है।
सोमवार के दिन आप घर में मोर पंख ला करके रखें। भगवान कृष्ण का प्रिय, भगवान गणेश जी का प्रिय है मोर पंख। सावन के महीने में एक पाँच सात मोर पंख जरूर ला के रखें। हर श्रृंगार के पुष्प, हर श्रृंगार का जो पौधा होता है वो बहुत ही शुभ माना जाता है और इसके जो पुष्प हैं वो भगवान शिव को बेहद ही प्रिय हैं, भगवान शिव को जरूर चढ़ाने चाहिए। इससे भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। कोई भी परेशानी धन से संबंधित तो आप ये उपाय करिए। साथ ही शिवलिंग पर जब आप पीली कौड़ी चढ़ा रहे हों, कमलगट्टा चढ़ा रहे हों, तो उस समय धन की इच्छा बोलनी है और वो शिवलिंग से उठा करके लाने हैं आपको। शिवलिंग से उठा करके लाएंगे और ला करके आपको अपने घर के मंदिर में रखते जाना है। पूरे महीने आपको एक एक पीली कौड़ी और गो कमलगट्टा आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है बेलपत्र के साथ में, और वह ला करके रखते जाना है। मंदिर में माता लक्ष्मी जी के सामने पांच हल्दी की गांठ, पांच पीली कौड़ी स्थायी रूप से रख देंगे, वो पूरे महीने रखे रहने देंगे और शिवलिंग से जो चढ़ा करके उठा करके लाएंगे वह आप उनके साथ ही साइड में रखते जाएंगे। जब महीना पूरा हो जाए तो कुछ आप व्यापार स्थल पर, कुछ उसमें से पीले कपड़े में बांध कर अपने धन के स्थान पर और कुछ घर के मेन दरवाजे पर टांग देना है। इससे जीवन में कभी भी धन की कमी महसूस नहीं होगी, पूरे साल धन आएगा, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो सावन सोमवार के दिन आपको ये उपाय करने हैं। साथ ही सावन के सोमवार में खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखना है। घर के अंदर कोई भी तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से सभी लोग ध्यान रखेंगे कि पूरे महीने घर के अंदर कोई भी तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए। सावन के महीने में आप सब्जियों में पत्तेदार सब्जी और बैंगन आदि का प्रयोग ना करें, इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। सावन के महीने में गौ माता की पूजा करें। गौ माता की पूजा का बड़ा महत्व होता है। प्रतिदिन भगवान शिव के सामने शाम के समय, भगवान शिव के सामने शाम के समय दीपक जलाना प्रारंभ कर देना। भगवान के सामने आपको चौमुखी दीपक जलाना है, उसमें दो लौंग डाल देनी है। आग के पुष्प भगवान को आपको चढ़ाने ही है, साथ ही पीली कौड़ी और कमल गट्टा आपको चढ़ाना ही है। ये उपाय आप समझ गए। महिलाएं माता पार्वती को श्रृंगार समर्पित करेंगी। महिला माता पार्वती को श्रृंगार समर्पित करेंगे, उसमें से दो श्रृंगार आपको लेना है, जो आपको अच्छा लगे वह ला करके आपको प्रयोग जरूर करना है। साथ ही अपने घर की सुख समृद्धि के लिए, अपने घर की सुख और समृद्धि के लिए भगवान शिव और माता पार्वती से आपको प्रार्थना जरूर करनी है, इससे आपको बड़ा लाभ मिलेगा। पीपल वृक्ष के नीचे आपको शाम के समय भगवान शिव के सामने और पीपल वृक्ष के नीचे आपको दीपक जरूर जलाना है, इसका बड़ा महत्व है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाने से सभी प्रकार की व्याधाएँ जो भी हमारे जीवन में आ रही हैं, परेशानी हैं, दुख हैं, कष्ट हैं, सारे दुख और परेशानियां दूर हो जाते हैं और भगवान का आशीर्वाद बना रहता है। जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता। तो आपको ये उपाय जरूर करने हैं जो उपाय मैंने आपको बताए हैं। गौ माता की पूजा, सावन के महीने में गौ माता की पूजा का भी बड़ा महत्व होता है। गौ माता की पूजा आप प्रतिदिन ना कर पाएँ तो सोमवार, गुरुवार और मंगलवार को गौ माता की पूजा जरूर करें। गौ माता को फल खिला के आएँ। गौ माता को आप फल के साथ साथ गुड़, मंगलवार को गुड़ जरूर खिला करके आएँ। इससे आपको लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो बहुत बड़ा इस बार योग बना हुआ है, तो सावन के सोमवार को आप उपाय जरूर करें, आपको लाभ मिलेगा और जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानी आपके दूर होंगे। पीपल वृक्ष की पूजा आपको जरूर करनी है ध्यान से। कुंडली में कोई भी दोष हो, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, तो पीपल वृक्ष की पूजा करने से और उस पर मूली का धागा लपेटने से आपकी सारी समस्याओं का समाधान होगा। जो भी परेशानी आपकी आ रही है सारी परेशानियां दूर होंगी और विशेष लाभ आपको मिलेगा। दोस्तों, सावन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है, तो पवित्रता का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है और नियमित रूप से भगवान शिव की आराधना अगर आप करते हैं तो घर में सुख और समृद्धि आने से कोई नहीं रोक सकता। भगवान शिव जिसके ऊपर प्रसन्न हो, माता अन्नपूर्णा जिसके ऊपर प्रसन्न हो, उनके जीवन में क्या परेशानी आएगी? उनके जीवन में तो सुख ही सुख आएगा, उनके जीवन में हर प्रकार की परेशानियों का निवारण होगा। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो पूरे सावन के महीने धूमधाम से महाकाल भोलेनाथ की पूजा करिए और सावन सोमवार के दिन विशेष रूप से आप भगवान शिव की आराधना करें, इससे आपको बड़ा लाभ मिलेगा। खान पीन का ध्यान रखें और तामसिक भोजन घर में नहीं बनना चाहिए। दान पुण्य ज़्यादा से ज़्यादा करें जितना हो सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।